नमस्कार दोस्तों, थिंक आईएएस में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम मध्यकालीन भारत, उस समय की राजनीति, समाज और संस्कृति पर चर्चा करेंगे, जो आठवीं से सत्रहवीं सदी के मध्य का भारत था, जिसमें हम मुगल साम्राज्य का सुदृढ़ीकरण यानी अकबर के युग के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं। हुमायूं जब बीकानेर से पीछे हट रहा था, तब अमरकोट के राणा ने उसे शरण दी थी और उसकी सहायता की थी। मुगल बादशाहों में सबसे महान बादशाह अकबर का जन्म 1542 में इसी अमरकोट में हुआ। हुमायूं जब भाग कर ईरान चला गया, तब अकबर अपने चाचा कामरान के हाथों में पड़ गया। उसने बच्चे के साथ अच्छा सलूक किया। कंधार पर अधिकार हो जाने के बाद अकबर फिर अपने माता पिता से मिला। हुमायूं की जब मृत्यु हुई, तब अकबर कलानौर यानी पंजाब में था और वहां अफगान विद्रोहियों के खिलाफ कार्रवाई का नेतृत्व कर रहा था। पंद्रह सौ छप्पन में तेरह साल और चार महीने की छोटी आयु में कलानौर में उसका राज्याभिषेक हुआ। अकबर को एक कठिन स्थिति विरासत में मिली थी। आगरा दिल्ली क्षेत्र में एक विनाशकारी अकाल पड़ा था और उसके बाद महामारी फैली थी। तीन सूर प्रतिस्पर्धी अभी भी क्षितिज पर मंडरा रहे थे। हुमायूं के हाथों हारने के बाद भी सिकंदर पंजाब के उत्तर पूर्वी किनारे पर जमा हुआ था। अदली या आदिल शाह मिर्जापुर के पास चुनार में दरबार लगा रहा था। बंगाल का क्षेत्र इब्राहिम के अधीन था। दिल्ली आगरा क्षेत्र के मुगल हाकिम असंगठित और हतोत्साहित थे, जबकि यही साम्राज्य का केंद्र भाग था। आदिल शाह के एक सिपा सालार हेमू के हाथों मुगल अपने नियंत्रण वाले अधिकांश क्षेत्रों से खदेड़े जा चुके थे, लेकिन युवराज अकबर के शिक्षक और हुमायूं के निष्ठावान और प्रिय अधिकारी बैरम खान ने स्थिति का सामना किया। खाने खाना की पदवी धारण करके वह साम्राज्य का वकील या प्रमुख प्रभारी बना और उसने मुगल सेनाओं को एकजुट किया। हेमू के खतरे को ही सबसे गंभीर माना जा रहा था। चुनार से लेकर के बंगाल की सरहद तक का क्षेत्र शेरशाह के भतीजे आदिल शाह के हाथों में था। हेमू, जिसने इस्लाम शाह के काल में बाजार अधीक्षक के रूप में अपना जीवन आरंभ किया था, आदिल शाह के अंतर्गत तेजी से ऊपर उठा। उसने जो बाईस लड़ाइयाँ लड़ी थी, उनमें से एक में भी वह नहीं हारा था। आदिल शाह ने उसे विक्रमाजीत की उपाधि देकर वजीर बनाया था और उसे मुगलों को बाहर निकाले, निकालने का काम भी सौंपा था। हेमू ने आगरा पर अधिकार कर लिया तथा पचास हजार सवारों और पाँच हजार हाथियों की सेना तथा एक शक्तिशाली तोपखाना लेकर दिल्ली की ओर चला। फिर भी यह मानने का कोई कारण नहीं दिखाई देता कि हेमू ने खुद को एक स्वतंत्र हिंदू शासक बना लिया था या ऐसा करने का इरादा रखता था। विक्रमाजीत बस एक उपाधि थी और बाद में यह उपाधि अकबर ने भी अपने हिंदू हाकिमों को दी थी।
हालाँकि हेमू के बाएँ बाजू की कमान उसके भतीजे रमैया के हाथों में थी, पर उसकी सेना का अधिकतर भाग अफगानों का था, जो ऐसे अधिग्रहण पर खामोश नहीं बैठते। एक तीखी लड़ाई में हेमू ने दिल्ली के पास मुगलों को हराया और नगर पर अधिकार कर लिया। पर स्थिति से निपटने के लिए बैरम खान ने जोरदार कदम उठाए। उसकी दिलेरी ने सेना में नई जान फूकी और हेमू अपनी स्थिति को मज़बूत बना सके। इसके पहले ही बैरम खान ने, बैरम खान की सेना ने दिल्ली की ओर कूच कर दिया। मुगलों और हेमू के नेतृत्व में अफगान सेना के बीच एक बार फिर पानीपत में ही 5 नवंबर पंद्रह को जंग हुई। हालाँकि हेमू के तोपखाने पर एक मुगल दस्ते ने कब्जा कर लिया था, पर युद्ध का झुकाव अभी भी उसी के पक्ष में था। मगर एक तीर उसकी आँख में आकर लगा और वह बेहोश होकर गिर गया। नेतृत्वहीन अफगानों की हार हुई तथा हेमू पकड़ा गया और उसे मार डाला गया। इस तरह अकबर को अपना साम्राज्य लगभग फिर से जीतना पड़ा।